SIKANDAR महान ने कई युद्ध जीते थे। वह सारे संसार पर VIJAY प्राप्त करना चाहता था। बहुत से देशों पर VIJAY पाने के बाद उसने अपने सेनापतियों को आदेश दिया, अब सोने की चिड़िया की ओर बढ़ो। उस समय भारतवर्ष सारे संसार में सोने की चिड़िया के नाम से प्रसिद्ध था। SIKANDAR का आदेश मिलते ही सेनापतियों ने नक्शे देखे और भारत की ओर कूच कर दिया। विशाल हिमालय की बर्फीली चोटियों को पार कर देश में प्रवेश किया और सिंधु नदी तक पहुँच गए। वहाँ राजा पुरु की सेना से घमासान युद्ध हुआ। राजा पुरु की पराजय हुई और उन्हें बंदी बना लिया गया। भारत में SIKANDAR की यह पहली VIJAY थी। वह बहुत खुश था। युद्ध के बाद जब सैनिक अपने खेमों में विश्राम कर रहे थे, SIKANDAR चुपचाप भारत के अन्य गांवों व शहरों को देखने निकल पड़ा। अपने घोड़े पर सवार VIJAY के नशे में चूर उसे गलियों व घरों के अंधियारे, रोती बिलखती स्त्रियों और बच्चों, किसी पर भी दया न आई, बल्कि यह देखकर उसे अपनी VIJAY पर गर्व हो रहा था। उसने अपना घोड़ा दूसरी तरफ जंगल की ओर मोड़ लिया। जैसे ही वह घोड़ा आगे बढ़ा, उसे दूर कहीं आग की लपेट दिखाई दी। वह नजदीक गया तो कुछ संत सिंधु नदी के तट पर यज्ञ करते दिखाई दिए। एक पेड़ की ओट में वह चुपचाप खड़ा हो गया। सर्दी का मौसम था, ठंडी हवा चल रही थी। उन संतों के बदन नंगे थे और उन्होंने सिर्फ लंगोट पहने हुए थे। SIKANDAR को लगा उनके पास तन ढकने तक को कपड़े नहीं हैं। उसे उनकी निर्धनता पर दया आने लगी। उसने सोचा कि इन नंगे फकीरों के लिए कुछ करना चाहिए। रात काफी हो चुकी थी। वह वापस अपने खेमे में गया और उसने प्रधान सेनापति को आदेश दिया। फौरन कुछ गर्म कपड़ों और कंबलों की व्यवस्था की जाए, मुझे उनकी आवश्यकता है। आदेश पाते ही गर्म कपड़ों और कंबलों के ढेर SIKANDAR के सामने लग गए। उन्हें घोड़ों पर लदवाकर SIKANDAR स्वयं काफिले को जंगल की ओर ले चला। कारवां सिंधु तट पर पहुँचा, जहाँ अभी तक यज्ञ चल रहा था। यज्ञ की आहुतियों और मंत्रों के उच्चारण से वायुमंडल गूंज रहा था। वह अपने घोड़े को उनके करीब ले गया, पर SIKANDAR और काफिले पर संतों का ध्यान नहीं गया। SIKANDAR उनका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए अपना घोड़ा उनके निकट ले गया और फिर उसे ज़ोर से थपथपाया और स्वयं भी ज़ोर से खंखारा, लेकिन फिर भी किसी ने उसकी ओर ध्यान नहीं दिया। SIKANDAR इससे चिढ़ गया। घोड़े से उतरकर वह सबसे वृद्ध संत की ओर बढ़ा। संत ने तब भी उसे नहीं देखा। इससे SIKANDAR ने अपने आप को बहुत उपेक्षित महसूस किया। तब उसने एक संत को झकझोर कर कहा, ए फकीर, सुनो, मैं प्रसिद्ध SIKANDAR महान हूँ। संत ने निर्विकार भाव से उसकी ओर देखा, फिर शांत व मधुर स्वर में पूछा, कहो नवयुवक, क्या चाहते हो? मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? SIKANDAR इस प्रश्न से सकपका गया। उसने हिचकिचाते हुए कहा, मैं तुमसे कुछ नहीं चाहता हूँ। मैं SIKANDAR महान हूँ। मैंने तुम्हारे हिंदुस्तान को VIJAY कर लिया है। SIKANDAR ने गर्व से कहा। इतनी सर्दी में नंगे बदन देखकर तुम लोगों के लिए गर्म कपड़े और कंबल लाया हूँ। संत ने तीखी दृष्टि से SIKANDAR को देखा। करीब आकर उसके कंधे पर हाथ रखकर बोले, तो तुम ही वह SIKANDAR हो जो देश को लूटकर उन पर विजयी प्राप्त करता है। और अट्टहास करते हुए पूछा, अच्छा नवयुवक, यह तो बताओ कि कभी लुटेरा भी विजयी या दानी हो सकता है? और संत ने गहरी दृष्टि से SIKANDAR की आँखों में झांका। SIKANDAR का चेहरा पीला पड़ गया। उसे समझ नहीं आया कि वह क्या उत्तर दे। वह स्तब्ध सा बुत की भांति खड़ा रहा। संत ने बात आगे बढ़ाई, मेरे बच्चे, यदि तुम सचमुच विश्व विजयी करना चाहते हो तो पहले अपने प्रेम से देशवासियों के दिल जीतो। जहाँ तक हमारी बात है, हमें किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है। हमारी चिंता छोड़ो, हम संन्यासी हैं और अब जो कुछ हमारे पास बचा है, हम तो उसका भी त्याग करने जा रहे हैं।
अब कहो, तुम्हें क्या चाहिए? SIKANDAR को अपने कानों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। ऐसा तो कभी उसने कहीं ना देखा था, ना सुना था। उसे ग्लानि होने लगी। उसका मन उदास हो गया। उसने संत का मूक अभिवादन किया। फिर बिना एक भी शब्द बोले अपने घोड़े पर सवार होकर अपने खेमे की ओर चल पड़ा। उसका कारवां भी उसके पीछे पीछे था। भोर हो गई थी और SIKANDAR पक्षियों की मधुर चहचहाहट को सुन रहा था। तभी उसने निश्चय किया कि अब और आगे नहीं बढ़ना है। राजा पुरु को मुक्त करके भारत के अन्य भागों पर VIJAY की बात भूलकर वह अपने देश यूनान की ओर लौट पड़ा।